अन्नदाता किसानों पर मौजूदा सरकार जो नीतियां थोप रही है वह निंदनीय है। इससे किसानों पर अनुकूल नहीं प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा। वो किसान जिनकी बदौलत आज हिंदुस्तान दूसरे देशों को टक्कर देने में सक्षम है, उनके साथ मौजूदा सरकार का ऐसा व्यवहार बिल्कुल भी उचित नहीं है। यदि ऐसा ही चलता रहा तो मौजूदा समय का भारत उस काल तक पहुंच जाएगा जिस काल तक वह अंग्रेजों के शिकंजे में था। यह कहना है करनाल के वरिष्ठ कांग्रेसी नेता त्रिलोचन सिंह का। Samachar Express के साथ विशेष बातचीत में उन्होंने बताया कि कांग्रेस सरकार मौजूदा सरकार की इन नीतियों का विरोध करती है और किसानों का संपूर्ण समर्थन करती है, क्योंकि किसान ही अन्नदाता है। सरकार द्वारा जो कृषि अध्यादेश जारी किए गए हैं वह किसान विरोधी हैं। यही कारण है कि अब किसानों को सड़कों पर आना पड़ रहा है। किसान नेताओं को अचानक से हिरासत में लिए जाना भी गैर कानूनी है। वह अपनी मांगों को लेकर सरकार से बातचीत करना चाहते हैं, लेकिन सरकार उनकी बातें ना सुनकर दमनकारी नीति अपना रही है। नगर निगम के नवनियुक्त सीनियर मेयर और डिप्टी मेयर के चुनाव पर उन्होंने कहा कि जो पार्षद इन पदों पर चुने गए हैं वह बधाई के पात्र हैं, लेकिन मौजूदा समय की सरकार अफसरशाही की सरकार है। ऐसे में नवनियुक्त सीनियर मेयर और डिप्टी मेयर चाहकर भी सीएम सिटी का विकास नहीं कर सकते। उन्होंने आरोप लगाया कि करनाल में अफसरशाही हावी है, यही कारण है कि करनाल का विकास नहीं हो पा रहा है। गरीबों के आशियाने तोड़े जा रहे हैं। ये आशियाने सरकार की शय पर ही बने थे, अब सरकार ही इन्हें तोड़ने पर लगी है। इससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि सीएम सिटी में अफसरशाही का बोलबाला है। गरीब व बेरोजगार और लाचार हो रहे हैं। करनाल से तरुण मदान की रिपोर्ट।
दोस्तों, मैं हूं तरुण मदान और आप इस समय देख रहे हैं Samachar Express. मैं आपके आपको बता दूं कि मौजूदा समय में प्रदेश सरकार के खिलाफ सरकार जो किसान हैं उन्होंने विरोधी सुर का बिगुल बजा रखा है। हर तरफ किसान जो हैं सरकार की नीतियों का विरोध कर रहे हैं और इस मुद्दे पर बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं करनाल के वरिष्ठ कांग्रेस नेता सरदार त्रिलोचन सिंह जी। मैं आपको बता दूं कि ये करनाल विधानसभा क्षेत्र से मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर के खिलाफ चुनाव भी लड़ चुके हैं। अ, मेरे से बात करने के लिए मौजूद रहे हैं। सर, एक चीज़ बताइए, जो प्रदेश का किसान है या देश का किसान है लगातार सरकार की नीतियों का विरोध करता रहा है, ऐ सरकार की नीतियों में ऐसा क्या है कि जो उन बच, उनको सड़कों पर आना पड़ा, रेल रोको आंदोलन करने पड़े, ट्रैक पर बैठना पड़ गया?
देखिए, जब से हमारा भारत आज़ाद हुआ तब से लेकर अब अब तक अगर हमारे हिंदुस्तान के अंदर जहाँ सुई भी नहीं बनती थी वहाँ जहाज़ बनने शुरू हुए हैं, उसके पीछे किसानों का बहुत बड़ा समर्थन था रहा। किसान अगर मेहनत ना करते तो आज हिंदुस्तान इस स्थिति में ना होता कि वो दूसरे देशों के साथ टक्कर ले सकता है। किसानों को बहुत बड़ा योगदान रहा है। मोदी सरकार ने, मौजूदा सरकार ने ना जाने ऐसी क्या सोच निकाली कि तीन अध्यादेश किसान विरोधी बिल लेकर जो आए हैं, जिसकी वजह से हिंदुस्तान के अंदर किसानों में त्राही त्राही मची हुई है। हिंदुस्तान का किसान समझता है अगर ये तीन अध्यादेश बिल पास हो गए तो उनसे ज़मीनें हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएंगी। पहले ही कारोबार नहीं है हिंदुस्तान के अंदर, नौकरियां नहीं मिल रही, बेरोज़गारी बहुत बड़ी हुई है। ऐसे में किसान भी अगर भूखा मर गया तो हिंदुस्तान टूट जाएगा। जो सत्तर साल पहले हमारा देश आज़ाद हुआ वो फिर अब दोबारा गुलामी की तरफ बढ़ रहा है। इसी वजह से किसान अपनी किसानी बचाना चाहता है, अपनी माँ को बचाना चाहता है। किसान अपनी ज़मीन को अपनी माँ समझता है, उसको बचाना चाहता है। इसलिए सड़कों पे है, रेलवे ट्रैक पर है। उनकी एक ही मांग है भी तीन अध्यादेश के साथ साथ अगर चौथा अध्यादेश भी सरकार ले आती कि एमएसपी की गारंटी, एमएसपी की गारंटी खाली कहने से नहीं, उसका भी कानून बनाती भी एमएसपी के रेट से कोई भी एजेंसी अगर कम रेट पर ख़रीदती है तो उसको सज़ा हो, उसको सज़ा का प्रावधान हो, उसकी जो एजेंसी है ब्लैकलिस्ट की जाए। उसके साथ साथ हमारे आड़ती भाई और मजदूर भाई भी बेरोज़गार हो जाएंगे। इसलिए आज किसान सड़कों पर हैं और कांग्रेस पार्टी और ख़ुद मैं, हमारे माननीय चौधरी भूपेंद्र सिंह जी हुड्डा, भाई दीपेंद्र सिंह जी हुड्डा और बहन कुमारी शैलजा भी इसका समर्थन कर चुकी है किसानों के। हम किसानों के साथ हैं।
सर, किसान नेताओं को उठा लिया गया ताकि वो दिल्ली कूच की तरफ, दिल्ली की तरफ कूच ना कर सकें। सड़कों पर बैरिकेड्स लगा दिए गए उनके आने जाने पर। इतना ही नहीं, इन सब प्रयासों से आम जनता को भी भारी नुकसान या भारी परेशानी का सामना करना पड़ता है। लेकिन जिस तरह से किसान नेताओं को उठा लिया गया, अचानक से हिरासत में ले लिया गया, क्या यह उचित है या अनुचित?
देखिए, एक हिंदुस्तान की आज़ादी के ऊपर प्रहार है। किसानों को अपनी बात कहने का पूरा अधिकार है। पिछले तीन महीने से लगातार वो प्रयास कर रहे हैं भी केंद्र सरकार उनसे बात करे, लेकिन ना तो मोदी, ना मोदी जी के कोई मंत्री, ना हरियाणा सरकार का कोई मुखिया ने उन्होंने बात करने का प्रयास किया। इसलिए उन्होंने दिल्ली जाने का इरादा रखा, दिल्ली की तरफ कूच करने के लिए जा रहे हैं। मैं पूछना चाहता हूँ, जब अन्ना हजारे दिल्ली में बैठे थे, उस समय भाजपा की सपोर्ट पे हज़ारों लाखों लोग वहाँ एकत्रित होते थे। उस समय क्या लॉ एंड ऑर्डर ख़राब नहीं होता था? आज अगर किसान अपनी बात कहने के लिए दिल्ली की तरफ जाना चाहता है, उसको रोकने के लिए उनके जो नेता लोग हैं उनको एक दिन पहले ही अरेस्ट कर लिया। ये हम प्रजातंत्र का गला घोंट रहे हैं और ये गुलामी की तरफ बढ़ रहे हैं।
देखिए, इन्होंने हमें बताया कि किस तरह से किसानों के साथ जो मौजूदा सरकार है वो अत्याचार कर रही है। जो अध्यादेश उन्होंने लागू किए वो किसान किसानों के हित में नहीं है, वो किसान विरोधी हैं, जिससे किसान सड़कों पर आ रहा है और अपनी बात करने के लिए वो सरकार से लगातार मांग कर रहा है, लेकिन सरकार उनसे बात नहीं कर रही, उल्टा उन्हें गिरफ्तार करके प्रजातंत्र पर प्रहार कर रही है। त्रिलोचन सिंह जी, इसके अलावा मैं आपसे जानना चाहूँगा कि अब करनाल में दो वर्ष के बाद नगर निगम में सीनियर मेयर और डिप्टी मेयर का चुनाव संपन्न हुआ है, सर्वसम्मति से दोनों चुने गए हैं। इससे करनाल के विकास के ऊपर क्या प्रभाव पड़ेगा, या दो साल का जो इंतज़ार करना पड़ गया, ऐसा क्या कारण रहा कि दो साल के बाद एकदम से ही एक डे, डेट को डिक्लेयर कर दिया जाता है और दोनों को सर्वसम्मति से चुन लिया जाता है। उसके बाद आवाज़ ये भी आती है कि कुछ पार्षद जो हैं वो विरोधी हो गए हैं, पहले उन्होंने समर्थन किया, उसके बाद उन्होंने विरोध दिखाना शुरू कर दिया। इन सब के मौजूदा स्थिति को देखकर देखते हुए क्या सीएम सिटी में विकास कार्य संभव हो पाएगा?
सबसे पहले तो मैं उन दोनों पार्षदों को जिनको पद मिले हैं उनको मुबारकबाद देता हूं और कामना करता हूं कि जो उनके मन में है, जो करना चाहते हैं वो कर पाए। लेकिन मैं नहीं समझता कि जहां पर सीएम सिटी हो वहां सीएम सिटी में किसी अन्य की चलेगी। यहाँ सीएम जो चाहेंगे वही होगा। ये मौजूदा जो पार्षद बनाए गए हैं ये मेहनती तो हैं, लेकिन मैं मानता हूं कि सरकार में ये कामयाब नहीं होंगे कि मौजूदा जो अफसरशाही है वो इनको कामयाब होने नहीं देगी। विकास कार्य की गति जब पहले ही भी रेणु बाला प्रयास कर रही थी, अब ये भी प्रयास करेंगे तीनों मिलकर। लेकिन मैं मानता हूँ अफसरशाही इतनी हावी हो चुकी है हरियाणा के अंदर, इनकी चलने वाली नहीं है आने वाले समय में, और ये विकास कार्य नहीं करा पाएंगे। विकास कार्य जो पहले अड़े हुए हैं, रुके हुए हैं, वो वहीं रुके हुए हैं। सीएम सिटी के साथ कोई जवाबदेह नहीं है, इसलिए इनका बनने में करनाल के लोगों को खुशी तो है कि इजाफा हुआ है, लेकिन विकास कार्यों में इनका बहुत बड़ा योगदान रहेगा करवाने में, ये मैं समझता हूँ ना के बराबर है।
देखिए, त्रिलोचन सिंह ने बताया कि सबसे पहले इन्होंने उन सीनियर मेयर और डिप्टी मेयर को पद मिलने पर उन्होंने उनको मुबारकबाद दी है, लेकिन उन्होंने यह भी साथ साथ यह भी आरोप लगा दिया कि यह सीएम सिटी है, यहाँ पर सिर्फ सीएम और अफसरों की चलेगी, अफसरों की बादशाहत के चलते यह पार्षद अगर चाह कर भी, भी करनाल का विकास कार्य नहीं नहीं करवा पाएंगे। हालांकि ये लोग मेहनती ज़रूर हैं, लेकिन अफसरशाही इन पर भी हावी होगी और करनाल का विकास कार्य रुक जाएगा। त्रिलोचन सिंह जी, करनाल में बड़ी तादाद में अवैध कॉलोनियों को अवैध बताकर उनको उनको तोड़ दिया जा रहा है। गरीबों का मकान तोड़ दिए, सड़कें तोड़ दी गई, कनेक्शन तोड़ दिए गए, मेन होल तोड़ दिए गए। जबकि बात ये भी उठती है कि पहले बनाने बनान उनको बनाने के लिए मंजूरी भी इनके द्वारा दी गई थी, लेकिन अब एक ऐसा क्या हो गया कि इनको लगातार धड़ाधड़ कार्रवाई करनी पड़ रही है। अब ये भी बताया जा रहा है कि नेशनल हाईवे से कुछ मीटर की दूरी पर बने जो ढाबे हैं, मकान हैं, उन्हें भी ढा दिया जाएगा। इससे क्या जनता में क्या संदेश जाएगा सरकार के प्रति?
देखिए, 2014 में जब मुख्यमंत्री बने थे मनोहर लाल जी खट्टर, उन्होंने वादा किया था भी 2016 तक दो साल के अंदर अंदर हर सिर पर छत होगी, लेकिन वो अपने वादा पूरा नहीं कर पाए। उसके अलावा जो गरीब लोग हैं, जो शहरों की तरफ पलायन हो रहा है, गांव से लोग शहरों की तरफ आ रहे हैं, बहुत बड़े मजदूर शहरों की तरफ आ रहे हैं, वो बड़ी बड़ी कॉलोनियों में जगह नहीं ले पाते, इसलिए उनको अनअप्रूव्ड कॉलोनियों में जाकर थोड़े थोड़े पैसे इकट्ठे कर कर, किस्तें लेकर, बैंक से लेकर, लोगों से इकट्ठे कर कर, बर्तन मांज कर, मेहनत मजदूरी करके पैसे इकट्ठे करके वो छोटे छोटे मकान बना रहे हैं। ऐसे में या तो सरकार उनको मकान दे, अगर नहीं दे तो कम से कम उनके बने बनाए मकान ना तोड़े। मैं ये गुजारिश करना चाहूँगा, बहुत सारे लोग सड़कों पर आ गए हैं, उनके मकान तोड़ दिए गए हैं। कांग्रेस ये बर्दाश्त नहीं करती कि गरीब आदमी सर्दी के दिनों में, एक अभी कोरोना होकर हटा है, कोरोना चल रहा है, कोरोना के दौरान लोगों के रोज़गार ख़त्म हो गए हैं, लोगों के बैंकों की किस्तें नहीं दी जा रही, लोगों से बच्चों की फीस नहीं दी जा रही। ऐसे में उनके मकान तोड़ देना और जो ढाबों की बात हुई है, ढाबे तोड़ देना, उनकी बेरोज़गारी और बढ़ेगी। एक तरफ सरकार रोज़गार नहीं दे रही, दूसरी तरफ थोड़ा बहुत मशक्क़त करके, मेहनत करके लोग पैसा कमा रहे हैं, उनसे भी उनको वंचित करने की जो कोशिश है, ये अच्छी बात नहीं है। अभी मैं कहता हूँ, हो सकता है कि नेशनल हाईवे पे ढाबों कुछ मंजूरी ना हो, लेकिन उनको समय देना चाहिए ताकि वो अपनी मर्ज़ी से हटा लें, तोड़ने के बजाय उनको हटाने का आदेश दिया जाए, वो पीछे कर लें। लेकिन अभी एक साल तक कोई भी ऐसा काम ना करें कि गरीब आदमी जो पहले ही कोरोना की वजह से पिसा हुआ है, वो आत्महत्या करने पर मजबूर हो जाए।
सर, कांग्रेस द्वारा लगातार यह भी कहा कहा गया कि जो मौजूदा सरकार है इनकी शह पर ही अवैध कॉलोनियाँ पनपी हैं, अधिकारियों की शह पर ही पनपी हैं, अधिकारियों ने ही मंजूरी दी है, अब अधिकारी इनको गिराने पर जुटे हैं। ऐसे अधिकारियों के लिए आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, मैं तो पहले ही कह रहा हूँ, हरियाणा के अंदर किसी की नहीं चलती, सिर्फ अधिकारियों की चलती है। सरकार को भी चाहिए जो छोटे कॉलोनाइज़र हैं, जो दो दो हज़ार का, तीन तीन हज़ार का जगह लेकर गरीब आदमियों का आशियाना देते हैं, उनको सेक्शन दे, उनको लाइसेंस दे, आसान किस्तों पर उनको मुहैया कराए, पैसा मुहैया कराए, ताकि छोटे गरीब आदमियों को किस्तों के ऊपर प्लॉट दे सके।
जो कॉलोनाइज़र हैं वो भी बहुत अमीर लोग नहीं हैं, छोटे छोटे लोग हैं, उनके साथ भी सरकार को सौतेला व्यवहार नहीं अपनाना चाहिए। अफसरशाही पहले सोती रहती है, जब मकान बन जाते हैं फिर तोड़ने जाती है, ऐसा नहीं होना चाहिए। जो कॉलोनियाँ बन रही है उनको अप्रूव करे और गरीबों का मकान ना तोड़े, कोई ऐसा बीच का रास्ता निकाले ताकि या कॉलोनियाँ सरकार खुद काटे। गरीब आदमियों के लिए जो बिल्कुल वंचित हैं, जो बेरोज़गार हैं, जो घरों में बर्तन मांज कर, कपड़े धोकर, लोगों के घरों में पोछे लगाकर मकान बनाने का सपना लिया हुआ है, उनको संरक्षण दे, उनको मकान सस्ते मुहैया कराए, सब्सिडी दे। लेकिन सरकार की ऐसी कोई स्कीम नहीं है। पिछले छः सालों के अंदर कहीं इन्होंने कोई ज़मीन एक्वायर नहीं की। अगर ज़मीन एक्वायर नहीं करेंगे तो डेवलपमेंट कहाँ से होगी? इससे साफ नजर आता है कि हरियाणा के अंदर डेवलपमेंट नहीं हो रही। तो जब ज़मीनें एक्वायर नहीं हुई तो डेवलपमेंट कहाँ से होगी? कैपिटलिस्ट कहाँ से आएंगे? इंडस्ट्रियलिस्ट कहाँ से आएंगे? इसलिए सरकार की कोई ऐसी अभी तक रूपरेखा नहीं बनाई कि किसी गरीब आदमी को मकान दे सके, छोटी छोटी इंडस्ट्री लगा सके, लोगों बेरोज़गार लोगों को रोज़गार मिल सके। सरकार की कोई भी ऐसी तक उसने स्थिति क्लियर नहीं की है।
इन सरदार त्रिलोचन सिंह ने बताया कि किस तरह से जब 2014 में मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने कमान संभाली थी प्रदेश की, तब उन्होंने वायदा किया था कि हर एक व्यक्ति के सिर पर छत होगी, कोई हर किसी को अपना आशियाना मिलेगा। लेकिन जब अब गरीब आदमी पाई पाई जोड़कर अपना आशियाना बना रहा है तो ही अफसर तो पहले अफसर उस मकान को बनने देते हैं, उसके बाद वो जागते हैं, उस मकान को तोड़ देते हैं। इसके अलावा जिन ढाबों को ढाया जा रहा है या जिनको बेस घर किया जा रहा है, वह वो लोग अब सड़कों पर हैं। सर्दियों का दिन है, महामारी का महामारी का समय चल रहा है, ऐसे में उन लोगों के साथ सरकार यह सौतेला व्यवहार कर रही है। सरकार को इसके लिए बीच का रास्ता निकालना चाहिए ताकि उन लोगों को संरक्षण मिल सके। लेकिन मौजूदा समय में सरकार के पास ऐसी कोई भी योजना नहीं है जिससे कि ऐसे बेघर लोगों को और बेरोज़गार लोगों को रोज़गार मिल सके, बेघर लोगों को छत मिल सके। हम आपको बता दें कि इन सर्दी अब अपनी चरम सीमा पर आने वाली है। ऐसे में जो लोग मकानों से बाहर आ चुके हैं, जिनके सिर से छत अब उठ चुकी है, वो लोग अब कहाँ जाएंगे, यह सोचने वाली बात है। और यही कांग्रेस सरकार सोच रही है और यही बात कांग्रेस सरकार जो है मौजूदा भाजपा जजपा सरकार से पूछ भी रही है कि ऐसे लोगों के लिए प्रदेश सरकार ने क्या स्कीम चलाई है। लेकिन फ़िलहाल फ़िलहाल ऐसी कोई भी स्कीम नहीं है कि ऐसे लोगों को कोई सहारा मिल सके। सरदार साहब, मौजूदा समय महामारी का समय चल रहा है, हर व्यक्ति अपने आप को बचाने की कोशिश में जुटा है। ऐसे में सरकार द्वारा जो भी गाइडलाइंस जारी की जा रही हैं, उसके लिए आप क्या कहेंगे कि इस महामारी को रोकने के लिए आम जनता को और सरकार को क्या व्यापक प्रबंध करने चाहिए कि हमें इस इसकी बढ़ती चेन को हम तोड़ सकें?
सबसे पहले तो मैं कोरोना काल में ये कहना चाहूँगा कि सरकार को लोगों से लड़ने के बजाय कोरोना से लड़ना चाहिए। सरकार को बड़े स्तर पर अभियान चलाना चाहिए कि कोरोना के लिए अवेयर करें। पिछले कुछ समय से सारे अफसर हाथ पर हाथ थे ताकि उन्होंने भगवान पर उसे छोड़ दिया था, जिसकी वजह से कोरोना दोबारा बढ़ा है। सरकार के पास खास करके करनाल में ना तो वेंटिलेटर आए हैं, ना मशीनों में बढ़ोतरी की गई है। इसलिए मैं निवेदन करूंगा सरकार से कि हरियाणा सब में वेंटिलेटर भी लाए जाएं और कोरोना के लिए लोगों को भी मैं आग्रह करूंगा कि खुद भी बचाव करें, सरकार के भरोसे ना रहे। मास्क जरूरी, दो गज की दूरी जो एम एच ओ हमारे डब्ल्यू एच ओ की जो आवाज़ है उसको जारी रखें। हर आदमी मास्क का पालन करे और कोशिश करे कि कोरोना महामारी में कम से कम अपने घर से बाहर निकले, क्योंकि अभी तक कोरोना पे कमज़ोर ज़रूर पड़ा है लेकिन कंट्रोल नहीं हुआ है, अब दोबारा बढ़ना शुरू हो गया है। हमारे को खुद सरकार के भरोसे ना रहकर अपने आप को बचाना पड़ेगा और अवेयर रहना पड़ेगा।
देखिए, ये थे सरदार त्रिलोचन सिंह जी, इन्होंने भी कोरोना के बारे में हमारे से विशेष बातचीत की। इन्होंने कहा कि सरकार के भरोसे न रहकर आम आदमी को स्वयं अपने लिए जागरूक होना पड़ेगा, क्योंकि सरकार बाद में जागेगी, पहले आपको खुद जागना पड़ेगा। इसलिए डब्ल्यू एच ओ के द्वारा जो भी गाइडलाइंस जारी की गई हैं उनका भरपूर पालन करें, मास्क का प्रयोग करें, जो दो गज की दूरी है उसकी पालना करें। इसके अलावा यदि आवश्यक हो तो ही घर से बाहर आएँ, अन्यथा घरों पर ही रहें, क्योंकि यह बीमारी अभी कंट्रोल नहीं हुई है और इसकी चेन अब बढ़ती जा रही है। इसका दूसरा चरण जिस तरह से बताया जा रहा है कि हरियाणा में कदम रख चुका है, दूसरे चरण में इसके केसेस लगातार बढ़ते आ रहे हैं। यह हम लोग लगातार देखते और सुनते आ रहे हैं। मैं Samachar Express की तरफ से सरदार त्रिलोचन सिंह का धन्यवाद करूंगा। मैं Tarun Madan, senior camera person Sunny Chaudhary का Samachar Express के लिए धन्यवाद।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.